हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम करेंगे kvs का आपका पीजीटी का जो 2018 के अंदर आपका पेपर हुआ था, तो वह हम सोल्व करेंगे, विद एक्सप्लेनेशन करेंगे। और इसी के साथ ही एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है जिसके अंदर मैं आपको पहले से ही 20 क्वेश्चन करा चुकी हूँ, ठीक है। तो आज हम 91 से स्टार्ट करेंगे। तो पीवाईक्यू आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, पीवाईक्यू जरूर करके जाना और कम से कम 4 टू 5 ईयर्स के पीवाईक्यू आप लोग करके जाना, क्योंकि आप लोगों का अभी जो फैब के अंदर एग्जाम है। तो जो सिलेबस है उसको कंप्लीट करके एक तो उसको रिवाइज जरूर करना, ठीक है, कम से कम 2 बार तो जरूर रिवाइ-, रिवीजन ले लेना जितना भी सिलेबस आप लोगों का कंप्लीट हो, और 3-4 बार रिवीजन कर सको तो और बेस्ट आप लोगों के लिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए 91 क्वेश्चन है हमारा, which one is the characteristics of a transformational leader. तो जो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स है उसकी यहाँ पे हमारी, यहाँ पे कुछ करेक्टरिस्टिक्स गिवन है, तो हमें बतानी है, इसमें से हमारी एक करेक्टरिस्टिक्स है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है हमारा, give personal attention, treat each employee individually, coaches, advises, ठीक है। तो ये हमारी किसकी करेक्टरिस्टिक्स है, जो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स है उसकी करेक्टरिस्टिक्स है, अदर करेक्टरिस्टिक्स आपकी इसकी ट्रांसफॉर्मेशन लीडर की नहीं है। 92 क्वेश्चन है हमारा, which one is not a role of a public sector. तो पब्लिक सेक्टर की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा उसका रोल बताना आपको जो नहीं है। तो देखिए बेसिकली जो है हमारा development of the profit earning capabilities, कि जो पब्लिक सेक्टर है उसका ये रोल नहीं है कि भाई उसका जो मेन पर्पज है वो प्रॉफिट अर्निंग नहीं है, और सारे के सारे यहाँ पे आप देख सकते हो रोल है कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना, over concentration of economic power उसको भी चेक करना, expand the export of the country. तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 93 question, which one is true. तो देखिए यहाँ पे हमें बताना कौन सा ट्रू है। Management does not satisfy all the requirement of a profession. तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं यही आपका ट्रू है कि भी जो मैनेजमेंट है does not satisfy all the requirement, जो एक प्रोफेशन है तो सारी की सारी जो प्रोफेशन की क्वालिटीज़ है, सारी की सारी जो प्रोफेशन की रिक्वायरमेंट है वो मैनेजमेंट के अंदर आपको नहीं मिलेगी कि भी सारी की सारी आपको मिल जाए, और सारे के सारे यहाँ पे आपके ट्रू है। नेक्स्ट हमारा 94 क्वेश्चन, तो देखिए is it is a market where low risk unsecured and short term debt instruments that are highly liquid are issued and actively traded every day. This market is known as the. तो भी ऐसी मार्केट जहाँ पे आपको लो रिस्क जहाँ पे रहेगा, आपको जो डेट मिलेगा वहाँ पे आपको किसी तरह की सिक्योरिटी की भी जरूरत नहीं है, अनसिक्योर्ड है, शॉर्ट टर्म डेट है और हाईली आपके लिक्विड है, एवरी डे बेस पर वहाँ पे ट्रेडेड होगा। तो बेसिकली ये हमारी कौन सी मार्केट है, ये हमारी कहलाती है मनी मार्केट, ठीक है। तो राइट आंसर होगा हमारा, अ, ऑप्शन नंबर थर्ड। नाइन्टी, अ, फिफ्थ क्वेश्चन की अगर बात करते हैं आपकी, An initiative launched by the Government of India on September 25, 2014 with the major objective of job creation and the skill enhancement in 25 sectors of the economy. What is the name of that, that initiative? तो ये तो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं जो आपका एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा और जिसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि भी जॉब को क्रिएट करना, स्किल इन्हेंसमेंट करना आपके 25 सेक्टर थे इकोनॉमी के अंदर जहाँ पे स्पेशली आपका ये लॉन्च हुआ था। तो ये था हमारा मेक इन इंडिया, ठीक है, तो ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 96। तो देखिए 96 क्वेश्चन की बात करते हैं, तो ये आपका फिर से बिल्स ऑफ एक्सचेंज के अंदर गिवन है। Ankit draw a bill on Bhavna for rupees sixty thousand, Ankit endorse it to the Charu in the settlement of rupees seventy thousand at a discount of two percent. तो यहाँ पे बेसिकली क्या, जो अंकित है, अंकित ने एक बिल ड्रॉ किया है किसके ऊपर, भावना के ऊपर। तो यहाँ पे अंकित के लिए जो बिल होगा वो क्या हो जाएगा, बी आर, ठीक है। अंकित के लिए क्या हो गया, बी आर, और यहाँ पे जो भावना, भावना के लिए वो क्या हो गया, बी पी, क्योंकि अंकित ने ड्रॉ किया ना तो अंकित को तो मिलेगा और पेमेंट कौन करेगी, भावना। तो भावना के लिए क्या हो गया यहाँ पे स्पेशली बीपी। अब देखिए Ankit endorse it to the Charu, तो अब अंकित ने क्या किया, ये जो बिल था, जो ये बी आर था, ये किसको दे दिया, चारू को दे दिया in the settlement of rupees seventy thousand at a discount of two percent and the balance in the cash. तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई अंकित को चारू का पैसा देना होगा, तो इसलिए अंकित ने क्या किया, चारू को ये बी आर दे दिया और सत्तर हज़ार रुपये का यहाँ पे आपका, अ, पैसे देने थे, लेकिन उसने क्या किया, उसको दो परसेंट यहाँ पे डिस्काउंट मिल गया। चारू ने उसको क्या दे दिया, दो परसेंट डिस्काउंट। जब सत्तर हज़ार का हम दो परसेंट डिस्काउंट निकालेंगे तो ये आएगा आपका डिस्काउंट चौदह सौ रुपये, उसको क्या मिल गया, डिस्काउंट मिल गया, ठीक है, चौदह सौ रुपये डिस्काउंट मिल गया। एंड the balance cash, और बाकी का जो बैलेंस है वो उसने क्या कर दिया, कैश में उसकी पेमेंट कर दी। तो सत्तर हज़ार में से सबसे पहले हम माइनस करेंगे चौदह सौ, जब चौदह सौ हम माइनस करेंगे तो ये हमारा इधर आ जाएगा कितना, sixty eight thousand six hundred, ठीक है। चौदह सौ का डिस्काउंट मिलने के बाद जो चारू है, ठीक है, चारू को अभी कितनी पेमेंट करनी है अंकित को, sixty eight thousand six hundred, लेकिन उसने क्या कर दिया, साठ हज़ार का यहाँ पे बिल दे दिया। तो साठ हज़ार अगर यहाँ से माइनस करूँगी तो मेरा फिर कितना बैलेंस बचेगा, छियासी सौ। तो इसका मतलब जो छियासी सौ है इसकी पेमेंट उसने कैसे कर दी, कैश में, क्योंकि यहाँ पे लिखा ना दो परसेंट का डिस्काउंट उसको मिला और फिर उसने जो बैलेंस है, बैलेंस का मतलब यहाँ पे क्या कि भी साठ हज़ार का तो उसने उसको बी आर दे दिया, बिल्स दे दिया, और जो फिर बैलेंस बचा वो कैश में दे दिया। तो भी sixty eight thousand six hundred में से साठ हज़ार बिल देने के बाद तो छियासी सौ रुपये ही बचे, तो ये तो कैश में दे दिया और साठ हज़ार रुपये का बिल दे दिया। अब आगे देखिए क्या हुआ, if the bill is dishonoured on the due date, जो ड्यू डेट आई तो बिल आपका क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। डिसऑनर होने का मतलब क्या कि भावना ने पेमेंट नहीं की बिल की जब टाइम हुआ बिल का। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, but by what amount will the Charu debit the Ankit. भाई अब तो चारू अंकित को फिर से डेबिट कर लेगी, फिर से अपना डेटर बना लेगी, जब उसने पेमेंट ही नहीं की भावना ने, तो वो तो अंकित को ही पकड़ेगी ना, अंकित को ही, अंकित से ही मांगेगी भी अपना पैसा, ठीक है। तो अब यहाँ पे पूछा गया कि भी चारू है वो अंकित को कितने से डेबिट करेगी। तो देखिए यहाँ पे अब साठ हजार का तो बिल था, साठ हज़ार साठ हज़ार तो लेने थे ही, लेकिन यहाँ पे जो चारू थी उसने चौदह सौ रुपये का डिस्काउंट दिया था, लेकिन जब उसने बिल की पेमेंट ही नहीं की तो अब वो अपना डिस्काउंट क्यों देगी। तो अब चारू उसको पूरा sixty one thousand four hundred से क्या करेगी, डेबिट करेगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट नाइन्टी सिक्स का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन्टी सेवन, तो देखिए which one is the false, तो हमें बताना है कि यहाँ पे हमारा कौन सा फॉल्स है। तो यहाँ पे आप देखिए controlling is monitoring organisational performance, ये हमारा राइट है। Directing involve leading influencing and motivating the employees. Third, organising does not consider the allocating the resources to carry out a specific plan, ठीक है। तो यही हमारा हो जाएगा कि भी ये हमारा फॉल्स है कि इसने क्या बोला, organising does not consider the allocating of the resources. तो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बेसिकली हम करते हैं, ऐसा नहीं है कि भी रिसोर्सेज उसको एलोकेट नहीं करते। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ये राइट आंसर है हमारा, मीन्स ये फॉल्स इन्होंने दिया है। 98 हमारा क्वेश्चन है, देखिए which of the following quality certification is use for electrical goods. तो देखिए अलग अलग मार्क हमारे चिन्ह है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया कि भी जो हमारे इलेक्ट्रिकल गुड्स है हमें कैसा पता चलेगा कि भी ये क्वालिटी गुड्स है, तो क्या सर्टिफिकेट है, क्या सर्टिफिकेशन है, किससे हमें पता चलेगा। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिकल गुड्स है उसके लिए जो मार्क है वो हमारा है, चिन्ह है जो आईएसआई। अगर किसी गुड्स के ऊपर आईएसआई है तो हम ये मान के चलते कि भी ये हमारा अच्छा प्रोडक्ट है, क्वालिटी प्रोडक्ट है। और इसी तरह से अगर मैं नेक्स्ट आपको तीन और बताऊं तो यहाँ पे एफपीओ आपको मिलेगा जो प्रोसेस्ड फूड है, ठीक है, जो हमारे प्रोसेस्ड फूड है वहाँ पे आपको जैसे फ्रूटी वगैरह है तो ये हमारे बेसिकली यहाँ पे आपको जो मिलेगा मार्क एफपीओ का। फिर हमारा एग मार्क है, ये हमारे एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो जाएगा। और होल मार्क की अगर मैं बात करती हूँ तो जो आपका ज्वेलरी है जैसे गोल्ड गोल्ड से ये रिलेटेड है आपका, ठीक है, तो उस पर आपको होल मार्क मिलेगा। नेक्स्ट हमारा during the year 2017-18 net profit of the company is rupees seven lakh after incorporating the following. तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट गिवन है यहाँ पे, तो आप नेट प्रॉफिट देख सकते हो 2017-18 का नेट प्रॉफिट है सात लाख। और फिर आपसे पूछा गया, देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया, the net the net inflow of the cash from the operating activities. तो आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट से ये क्वेश्चन ले रखा है, कैश फ्लो स्टेटमेंट से ये क्वेश्चन ले रखा है आपका। तो यहाँ पे आपको जो बताना है, ठीक है, तो कैश फ्लो आप जरूर करके जाना। और मैं तो आप लोगों को यही बोलती हूँ कि जो आपकी एनसीईआरटी की बुक है, एनसीईआरटी को बिल्कुल अच्छे से घोट के पी के चले जाना, उसको क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ अकाउंट्स भी और बिजनेस स्टडीज भी। पहले सबसे पहले फोकस अपना एनसीईआरटी पर ही रखना। और अगर आप एनसीईआरटी कंप्लीट कर लेते हो तो फिर आप और एडवांस लेवल पे चले जाना, लेकिन एनसीईआरटी में से ही आपको 90% क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे क्या आपको बताना, देखिए क्वेश्चन नंबर 99 में the net inflow of the cash from the operating activities हमें बताना है। तो यहाँ पे हमारा जो नेट प्रॉफिट गिवन है सात लाख रुपए हमारा नेट प्रॉफिट गिवन है, ठीक है। तो अब देखिए इसमें हम बेसिकली क्या करेंगे, जो कुछ हमारे नॉन कैश आइटम है या फिर नॉन ऑपरेटिंग आइटम है उसको हम प्लस या माइनस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Gain on sale of the non current investment, तो इसको हम क्या कर देंगे, ये हमारा क्या नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है और गेन है तो इसको हमने ऐड किया होगा जो प्रॉफिट में, तो अब हम इसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। उसके बाद premium on the redemption of the preference share, इसको हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। Debenture on furniture and fixtures, इसको भी हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। और उसके बाद हमारा पेटेंट राइट ऑफ हमने किया है, इसको भी हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। लॉस ऑन सेल ये भी हमारा क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। और इस तरह से हम इसको सोल्व कर लेंगे और सोल्व करके फिर आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि आपका क्या आंसर आया, ठीक है। मैंने आप लोगों को बता दिया कि भी जो आपका नेट प्रॉफिट है उसमें क्या क्या ऐड करना, सिर्फ जो हमारा gain, gain on the sale of non current investment है सिर्फ यही माइनस होगा और बाकी के हमारे सारे के सारे ऐड होंगे। तो कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर बताना कि भाई 99 का आपका क्या आंसर है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 100, vouchers prepared for the transaction with the multiple debit and the multiple credits is known as. तो मैं आप लोगों को ये करा चुकी हूँ, अगर आपने वीडियोस देखी होगी तो वे वाउचर्स जहाँ पे आपको मल्टीपल डेबिट्स देखने को मिलते हैं और मल्टीपल क्रेडिट, तो उसको हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्स वाउचर, ठीक है। और वहीं पे अगर मैं बात करती हूँ कंपाउंड वाउचर की, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, एक डेबिट रहेगा तो आपके मल्टीपल क्रेडिट रहेंगे, या फिर हो सकता है एक आपका क्रेडिट है तो फिर मल्टीपल आपके क्या होंगे, डेबिट होंगे। तो ये हो जाएगा हमारा वाउचर्स। और जब आपका multiple debits and multiple credits then it will be complex voucher. Next one is the, the Reserve Bank of India was established in. तो यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये हमारा कब इस्टेब्लिश किया गया था, तो देखिए जो एक्ट था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, आपका जो एक्ट आया था ये आया था 1934 में। और इसी के साथ ही अगर इसकी इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं तो 1935 के अंदर ये आपका इस्टेब्लिश्ड हुआ था। और इसी के साथ ही आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भी नेशनलाइजेशन आपका कब हुआ था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, तो 1949 के अंदर इसको क्या किया गया था, नेशनलाइज्ड किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which one is the correct. तो यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सा करेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए आप, any amount of the funds can be generated through the trade credit factory. तो देखिए जो हमारा है option number second, factoring does not create any charge on the asset of the firm, ये आपका राइट आंसर है, करेक्ट है हमारा ये, क्योंकि फैक्टरिंग हमारा बेसिकली क्या है, एक सर्विस है। तो मैं आपको बता दूं कि फैक्टरिंग का मतलब क्या है कि जो एक ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, वो डेली बेसिस पे जो भी सेल आउट वो करेगी, तो हम जब क्रेडिट में सेल करते हैं, ठीक है, तो अब कितने सारे हमारे यहाँ पे जो, अ, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होगी उसके क्रेडिट यहाँ पे डेटर्स हो जाएंगे जिनसे उनको अपने ड्यूज लेने होते हैं, तो हर एक के पास कंपनी या बिजनेस नहीं जाएगा। तो इसके लिए वे किसी भी एजेंसी को, किसी भी एजेंट को, जिसको कि बेसिकली फैक्टरिंग बोलते हैं, उसको अपॉइंट करते हैं, वे अपना कमीशन लेंगे और जो भी उनकी उधारी है वो उनको टाइमली उस उधारी को कलेक्ट करने में हेल्प करेंगे। बस वे क्या चार्ज करेंगे, अपना जो कमीशन है वो लेंगे तो यहाँ पे किसी तरह की कोई भी जो एसेट है उसके अगेंस्ट कोई भी चार्ज आपका क्रिएट नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा cash collected from the debtor would be deemed as. तो देखिए ये भी हमारा ये कैश फ्लो स्टेटमेंट या फिर फंड फ्लो स्टेटमेंट जरूर करके जाना। तो इसने बोला भी कि जो हम कैश कलेक्ट करेंगे फ्रॉम the debtors से तो वुड बी डीम्ड एज, तो यहाँ पे कोई भी हमारा फ्लो नहीं होगा फंड्स का। क्यों? क्योंकि हमारा बेसिकली फंड्स फ्लो कब होगा, जो हम बात करते हैं कि current assets minus current liability की हमारी जो वर्किंग कैपिटल हमारी निकल के आती है, ठीक है। अगर वर्किंग कैपिटल में हमारा चेंज होगा तो ही हम बोलेंगे कि भी हमारा सोर्सेज ऑफ फंड्स है या फिर एप्लीकेशन फंड्स है, इंक्रीज ऑफ फंड्स है। लेकिन जैसे ही हमने कैश, हमें जो डेटर है, डेटर ने हमें कैश दिया तो उससे हमारा करंट एसेट्स पे ही हमारा इफेक्ट आएगा और करंट लाइबिलिटी पे हमारा कोई इफेक्ट नहीं आएगा। और यहाँ पे भी करंट एसेट पे भी हमारा कोई इफेक्ट नहीं आया, क्योंकि जिससे जैसे जैसे हमारे पचास हज़ार किसी डेटर ने देने थे तो वो तो हमारा सेम इफेक्ट रहा ना, डेटर हमारे हट गए तो वहीं पे हमारा जो करंट एसेट्स है हमारी सेम रही, अब हमारे पास कैश आ चुका है पचास हज़ार का, तो इसलिए यहाँ का पे जो राइट आंसर हो जाएगा आपका no flow of funds. Next question आपका one hundred four, which one is the human cause for the business risk. तो आपके डिफरेंट डिफरेंट रिस्क आपके गिवन है, बिजनेस रिस्क ह्यूमन कोज भी आपके है, कुछ नेचुरल कॉजेज है, तो ये भी आप करके जाना, क्लास इलेवंथ के अंदर आपको मिल जाएगा ये, वहाँ पे गिवन है पूरा डिटेल में। तो यहाँ पे basically stoppage of the work due to the power failure, ये आपका क्या है, ह्यूमन कोज है कि भी हो सकता है कि ह्यूमन बींग्स ने जानबूझकर पहले पावर फेलियर किया हो और फिर उसके बाद में जो वर्क है उसको काम करना उसको स्टॉप कर दिया हो, ठीक है। तो ये थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। Which one of the following is not correct, तो करेक्ट हमारा यहाँ पे कौन सा नहीं है, तो फर्स्ट ऑप्शन ही आपका करेक्ट नहीं है, क्योंकि देखिए आप डेफिनेशन को ध्यान से पढ़िए। Partnership is the relation between the person who have agreed to share the profits of the business carried on by any one of them. अगर आपने डेफिनेशन किया होगा पार्टनरशिप एक्ट 1932 का जो सेक्शन 4 है उसके अंदर ही आपकी डेफिनेशन गिवन है पार्टनरशिप कि वहाँ पे स्पेशली मेंशन है कि भी ऐसा बिजनेस जो कि कैरिड किया जाएगा बाय ऑल, बाय ऑल या तो सभी मिलकर या फिर own by any one of them, लेकिन इन्होंने यहाँ पे ऑल वर्ड नहीं दिया, तो सिर्फ इस ऑल वर्ड की वजह से ही आपकी ये डेफिनेशन है जो पार्टनरशिप की वो आपकी इनकरेक्ट हो चुकी है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। इसलिए आपको एनसीईआरटी में हर एक लाइन को बिल्कुल डीपली और अच्छे से डिटेल में स्टडी पढ़ के आपको जाना है। Which one is the correct, तो यहाँ पे देखिए trade credit involves implicit cost, ये हमारा है राइट आंसर, करेक्ट है। तो देखिए कई हम सोचते हैं कि जो ट्रेड क्रेडिट है उसमें हमारी किसी भी तरह की जो कॉस्ट है वो हमारी इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो ट्रेड क्रेडिट हमारा बेसिकली क्या है, हमारे पास एक फैसिलिटी है, फाइनेंस की फैसिलिटी भी हम एक तरह से इसको बोल सकते हैं कि कई बार जब हम सामान है जब हम क्रेडिट में परचेज करते हैं तो जो हमारा सेलर होगा जिससे हमने परचेज किया तो वह हमें कुछ टाइम के लिए क्रेडिट में फैसिलिटी दे देता है, ठीक है, वहाँ पे वो हमसे किसी तरह का इंटरेस्ट नहीं लेता। लेकिन मैं आपको बता दूँ इसके अंदर आपकी कॉस्ट क्यों इन्वॉल्व है। यहाँ पे बेसिकली जब आप क्रेडिट में परचेज करते हो तो वहाँ से आपसे जो चार्जेस रहेगा वो थोड़ा सा हाई हो सकता है। हाई इन द सेंस कि पाँच लाख रुपए का माल है, आपने पाँच लाख रुपए का माल परचेज किया और वहाँ पे जो पर, जो सेलर है वो बोलता है कि भाई अगर आप मुझे इसी टाइम पाँच लाख अगर कैश में पेमेंट करते हो तो मैं आपको चार लाख नब्बे हज़ार, यहाँ पे बेसिकली मैं बोल सकता हूँ कि भाई दस हज़ार रुपये की आपको छूट मिल जाएगी। लेकिन अगर आपने मुझे कैश में पेमेंट नहीं किया अभी तो फिर अगर क्रेडिट में करोगे तो फिर आपको मुझे पूरे पंद्रह दिन बाद, एक महीने बाद पूरे पाँच लाख रुपए देने पड़ेंगे। तो कहीं ना कहीं जो ये दस हज़ार है, अगर हम तुरंत उसी टाइम पेमेंट कर देते तो हमें दस हज़ार रुपये का फ़ायदा हो जाता, लेकिन अगर हमने पेमेंट नहीं किया तो कहीं ना कहीं ये दस हज़ार की कॉस्ट वो हमारी इम्प्ली इम्प्लिसिट कॉस्ट हमारी हो जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली जो ट्रेड क्रेडिट है वो इन्वॉल्व करता है इम्प्लिसिट कॉस्ट, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देती क्योंकि दो तरह की कॉस्ट होती है, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट। एक्सप्लिसिट तो हमें अलग से दिखती है, ठीक है, जैसे हमने रेंट दिया, सैलरी दिया, कुछ भी दिया, वो हमें अलग से दिखेगी, लेकिन इम्प्लिसिट हमें दिखती नहीं। लेकिन ट्रेड क्रेडिट के अंदर हमारी इम्प्लिसिट कॉस्ट भी है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which one of the following statement is not appropriate for provision के लिए यहाँ पे आपकी कौन सी स्टेटमेंट है जो सही नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं provision is created for the strengthening the financial position of the business. तो ये हमारी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि भी जो प्रोविजन है वो हम बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए क्रिएट करते हैं। और हमारे सार के जैसे, जैसे कि भी जो क्रिएशन ऑफ प्रोविजन है ये सेटिस्फाई करता है जो हमारा कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल है उसके बेस पर हम प्रोविजन क्रिएट करते हैं। प्रोविजन हमारा चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट भी है। Provision is created for the non liability के लिए हम क्या करते हैं, प्रोविजन को क्रिएट करते हैं, ठीक है। और सारे हमारे राइट है, फोर्थ ऑप्शन हमारा रॉन्ग है। Fund flow statement is a study of, तो फंड फ्लो स्टेटमेंट हमारी किसकी स्टडी है, change in the working capital. Third option is the right answer. Next question है हमारा 109, profit after tax for the year, profit after tax for the year ending March 31 2018 amounting to rupees five lakh forty thousand, which showed an increase of 50% over the profit after tax for the previous year. The profit after the tax for the previous year amounted to. तो हमें क्या फाइंड आउट करना है कि जो प्रॉफिट है after tax for the previous year, तो पिछले साल जो हमारा प्रॉफिट था आफ्टर टैक्स वो कितना था। तो क्वेश्चन में क्या गिवन है कि भाई आपको यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है 2018 का पाँच लाख चालीस हज़ार हमें प्रॉफिट गिवन है, ठीक है। लेकिन इसने क्या बोला क्वेश्चन के अंदर, which show showed an increase of 50% over the profit after tax for the previous year, कि अब जो हमारा ये प्रॉफिट है ना, ये पिछले साल का जो प्रॉफिट था उससे 50% ज़्यादा है। तो अगर मेरा पिछले साल प्रॉफिट था आफ्टर टैक्स 100, तो अब अगर मैं 50% यहाँ पे इंक्रीज करूँगी तो मेरा अब ये कितना है 150। तो यहाँ पे मैं बोल सकती हूँ कि 150 मेरा किसके इक्वल है, पाँच लाख चालीस हज़ार के, ठीक है। तो यहाँ से फिर मैं आराम से निकाल सकती हूँ कि जो मेरा प्रीवियस ईयर प्रॉफिट था वो कितना था। तो इसको मैं यहाँ से इससे डिवाइड करूँगी और मल्टीप्लाई बाई मेरा हंड्रेड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हंड्रेड मेरा प्रीवियस ईयर प्रॉफिट है, मुझे यही निकालना है। और फिर मैं इसको करूँगी सोल्व, तो इसको आप लोग सोल्व करना। आई थिंक इसका जो आंसर आएगा आ, आपका थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड आएगा, ठीक है। और आप लोग मुझे सोल्व करके बताना कि भी आपका क्या आंसर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred ten, which of the following is not a mode of the liquidation of company. जो कंपनी है उसके लिक्विडेशन का कौन सा मोड नहीं है? तो देखिए compulsory winding up by court, ये भी आपका लिक्विडेशन ऑफ कंपनी एक मोड है। Voluntary winding up by the members भी, और winding up under the supervision of the court, लेकिन winding up by the directors ये आपका मोड ऑफ लिक्विडेशन नहीं है, ठीक है। तो ये था आज की वीडियो में ट्वेंटी क्वेश्चन हमने कंप्लीट किए और इससे पहले ट्वेंटी क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी करा चुकी हूँ। तो इस तरह से हमने फोर्टी क्वेश्चन कर लिए हैं और अभी हमारे फोर्टी क्वेश्चन और बचे हुए हैं, वे आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। तो चैनल के साथ बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको commerce से रिलेटेड वीडियोज़ मिलती रहेगी। और हमारे चैनल पर आपको KVS PGT Commerce की तैयारी भी कराई जा रही है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो लाइक करना, जितना हो सके उतना शेयर करना। आपका कोई भी डाउट है उसके लिए आप एक कमेंट कर सकते हो। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you.